सो मार्केट्स में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है और ऐसे में हम देख रहे हैं कि FIIs का भी पार्टिसिपेशन लौटते हुए दिख रहा है। खास तौर से अगर हम देखें तो फेड कट की पॉलिसी के बाद जो है ये पार्टिसिपेशन लौटा है, पर बड़ा सवाल ये है कि कितना भरोसा किया जाए इस पार्टिसिपेशन में और यहाँ से कौन से सेक्टर्स पे आपको ध्यान रखना है। आइए ये समझने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ ET Now, ET Now Swadesh के एडिटर इन चीफ nikunj dalmia हैं। निकुंज सर, सबसे पहले तो कैसे देख रहे हैं आप FIIs के ट्रेंड को शेप अप होते हुए, कितना भरोसा करें इनके पार्टिसिपेशन लौटने पे?
देखिए सृष्टि, अभी मैं सोच रहा था कि मार्केट में दो चीज़ ऑल टाइम हाई पर है, एक मार्केट के लेवल और मार्केट के अंदर कंसर्न्स।
हम्म। <laughs> दोनों चीज़ें।
सब इस समय चिंतित हैं, दोनों चीज़ें ऑल टाइम हाई पर है।
जी बिल्कुल।
और इस समय फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स वापस आ रहे हैं। वो इसलिए वापस आ रहे हैं because वो अभी तक इंडिया में नहीं थे। फेड ने रेट कम करें तो अगर फेड ने रेट कम करें तो यूएस बॉन्ड में ऑब्वियसली आपको कम रिटर्न मिलेगा। जब फेड रेट कम करता है, इमर्जिंग मार्केट में फ्लोज आते हैं, हमने हिस्टोरिकली देखा है, वह चालू हो चुके हैं। जो पैसा आता था पहले इंडिया और चाइना में बढ़ जाता था, छोटे मार्केट्स में जाता था, चाइना में पैसा नहीं जा रहा है। सितंबर के महीने में मैं डेटा देख रहा था, ब्लूमबर्ग का डेटा, पाँच हज़ार करीब करीब पाँच बिलियन डॉलर आया है और जो इंडोनेशिया में गया है वो एक बिलियन डॉलर भी नहीं गया है, वन थर्ड के आसपास, उससे मतलब डेढ़ डेढ़ बिलियन डॉलर के आसपास है।
वो वन थर्ड
तो जाहिर सी बात है कि जो मार्केट है इस समय ग्रेविटेट कर रहा है चाइना से अलग और फ्लोज आ रहे हैं। एक मूल रीज़न है जिसकी वजह से FIIs आ रहे हैं। और एफ आई जब आते हैं वो एक दिन के लिए नहीं आते हैं, they are not technical traders, they come and they come with serious country allocation. इसको last for months and it could last for years, it could last for decades also. तो एफ आई का पैसा हम हमेशा बोलते हैं हॉट मनी नहीं होता है, हमेशा हमेशा बोलते हैं कि ये कि लॉन्ग टर्म मनी होता है। तो मुझे लगता है लॉन्ग लॉन्ग टर्म मनी वापस आ रहा है और वो इसलिए वापस आ रहा है because वो इंडिया में हम माने ना माने एफ आई की होल्डिंग इंडिया में बहुत ओवरवेट नहीं है। सारे एफ आई इंडिया में इस समय न्यूट्रल टू अंडरवेट है। तो अगर वो पोजिशनिंग अपनी नॉर्मल भी करते हैं और मार्जिनल ओवरवेट करते हैं तो भी फ्लोज काफ़ी अच्छे रहेंगे।
फ्लोज तो अच्छे रहेंगे सर, पर ऐसे में एज एन इन्वेस्टर या एज अ रिटेलर कौन से सेक्टर्स पे ध्यान रखना है, क्योंकि हमने देखा है कि कई सारे सेक्टर्स में वो ऑलरेडी ओवरवेट है, पर यहाँ से आपको क्या लगता है कि कौन से सेक्टर्स पे खास तौर से ध्यान देना चाहिए?
देखिए, FIIs टिपिकली ऐसी कंपनीज में आते हैं जहां उनको ट्रैक रिकॉर्ड पाँच से दस साल का मिलना चाहिए, तो उसमें return on equity, return on capital ठीक ठाक होनी चाहिए, डेट की समस्या नहीं होनी चाहिए, कंपनी का पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड मैनेजमेंट का ठीक होना चाहिए। ये कट ऑफ होता है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का, स्पेशली फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का। तो इंडिया का सबसे बेस्ट सेक्टर है प्राइवेट बैंक्स, जहाँ पर दो तीन साल से फ्लैट मूवमेंट है, वैल्यूएशंस ठीक ठाक हैं, एफ आई की सेलिंग थी, बस सेलिंग खत्म हो गई और बाइंग नहीं भी आती है तो बैंक्स तो गिरेंगे नहीं, तो प्राइवेट बैंक्स एक आपका एरिया हो गया। सेकेंड एरिया मुझे लगता है डिस्क्रेशनरी। इंडिया को जो हम कहते हैं ना अंग्रेजी में वर्ड इंडिया रोमांस, हमेशा कंजम्पशन है। तो मुझे लगता है कि ईवी का जो ट्रांजिशन हो रहा है वो रियल डील है।
आप देखिए जो भी कंपनी उससे बेनिफिट कर रही है उसके अंदर उसमें हम देख रहे हैं एक प्रकार का लहर ऑफ बाइंग आ रही है। पूरा का पूरा जो एनर्जी चेन है उसमें हम चेंजेस देख रहे हैं, भले वो टाटा पावर हो या टाटा मोटर हो या फिर उससे रिलेटेड जितनी भी कंपनीज हैं जो इलेक्ट्रिसिटी के अंदर वायर बनाती है, केबल बनाती है, सोलर सेल्स बनाती है, उसमें FIIs ज़रूर आएंगे, बिकॉज ग्लोबली सेक्टर तेज़ी में है। तीसरा मुझको लगता है कि FIIs इस समय न्यू टेक फिनटेक में आएंगे, बिकॉज वहाँ पर मैग्निफिसेंट सेवन जिसे हम बोलते हैं उनका बोलबाला है, तो उसका rub off effect Zomato, Policy Bazaar, Nykaa इनके अंदर आ सकता है आ सकता है। मुझे लगता है PSUs में नहीं आएंगे। Historically they never invested in PSU। PSU stocks महंगे हैं, PSU स्टॉक्स में करेक्शन आ चुका है और शायद यही कारण सृष्टि आप देख रहे हैं कि कुछ कुछ दिनों से PSUs को बहुत मार पड़ी है, क्योंकि FIIs आ नहीं रहा है और DI बेच रहा है और FII जो आ रहा है दूसरे शेयरों में आ रहा है।
नहीं जी बिल्कुल, हम देख रहे हैं डिफेंस, रेलवेज या इवन बैंकिंग पीएसयू काउंटर्स ने हाल फिलहाल प्रदर्शन नहीं किया। बट निकुंज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें बताने के लिए कैसे पकड़े इस ट्रेंड को, क्या समझें इनके वापस आने से और साथ ही कौन से सेक्टर्स पे ध्यान रखना है हमें।